बार दोस्तों, हवे आपने पाठने समझिये। हजारों वर्ष पहलानी आवाज छे। ए समय बाड़को आश्रम मा बनवा जता। आश्रम घरनी पासे न होई। बाड़क सातेक वरश्नों थाई, इटले एने उपनेन संसकार करवा मावता। पची ए बटुक कहवातो, ए दूर आश्रम मा बनवा जतो, आश्रम मा बारेक वर्ष सुधी बनवानू रहतू, बनतर पुरु थाया पचीज, गेर पाचा आववानू, दिवाडी के उनाड़ानी रजाव न हती। गाम थी दूर वनमा आश्रम होय, गुरु अने विद्यार्थी साथेज रहे, आश्रमना जीवनमा खुबज शिस्त रहती, बनवानी साथे दरेक ने कामपण करवानू रहतू, गुरु जी जे कहे ते काम। वहली सवारे उठी, नाही, दोई, सव गुरु जी पासे पहुची जता। प्रार्थना संध्यावंदन थाए, इटले गुरु जी सव ने काम वहची देता। सवारनू काम करी, सव बनवा बैसता। बनवा बैस्वानू कोई घटादार रुक्ष्नी छाया नीचे। वडलो होई, कि आमबो होई, कि पीपडो होई। एने फरते बटु कोई, जाते बनावेल सरस ओटलो होई। गुरु जी ओटला पर बैसीने सव ने बनावे। सव गुरु जी नी वातने ध्यान्ती सांबडे। मगजमा उतारे। न समझाय तो प्रश्न पुछे। गुरु जी सव ना प्रश्नों ना जवाब आपे। बोजन पछी थोड़ोक वीराम रहतो। वड़ी पाचा सव पोत पोताने सौपल काम मा लागी जता। काम पतावी सांज पहला आश्रम मा आभी नाही धोई संत्यावंदन अने प्रार्थना थता। गुरु जी प्रार्थना बाद उपदेश आपे। कथा वार्था कहे। सव बटु को बोजन करी समय सर उंगी जाई। आश्रम मा वेद वेदांगों नू अध्ययन थतु। अश्वविद्या, शस्त्र विद्या, आयुर्वेद इवा विवीद शास्त्रों नू अध्ययन थतु। आ आश्रमना जीवन मा मात्र बनवानूज नहीं, पण साथे खुब काम करवानू रहतु। आश्रम मा दरेग जन काम करे। गुरुजी पन काम करे औने शिश्यो पन काम करे। जीवन मा उप्योगी एवा काम शिखवं मा आवता। कोई खेतर मा काम करे, कोई रसोडे काम करे, कोई व्रुक्षो उचेरवानू काम करे, कोई दाब कापी लावी एमा थी आसन बनावता शिखे। दाब कापवा मा कुशड थव पड़तू। कारजी न राखे तो ए दाब आंगळियों मा चीरा पाड़े। कोई पांदळाना पत्राडा अने पढ़िया बनावे। कोई सुतर कांते। कापड वनता शिखे। कुवा माथी पाणी काड़ता शिखे। काम करता करता वस्तु औनी जानकारी मड़े। अने काम मा कुशड पण थवाई। एक काम शिखी लेवाई। इटले बीजु शिखवा मड़े। आश्रम जिवनन्नु सुत्र हतु। काम करता जाओ अने काम शिखता जाओ। विश्वा मित्रमुनी नो आवोज एक आश्रम हतो। विश्वा मित्रमुनी खुब गिणानी हता। एमने त्यां शिश्यो पन तेजस्वी आवता। त्यां वारोणी नामनो शिश्य हतो। बणवामा खुब ज होशियार। सवारे शिखवाडियु होई ते सांचुदी मातो एने याद रही जतू। कारण के आखो दिवस ए मनमा एनूज रटन अने विचार कर्या करतो। गुरुजी ने ए जाज जातना प्रश्णो पूछतो। गुरुजी एनी शंकाओनों निराकरण करता। गुरुजी ने पण एक गमतो। वारुणी ने अध्ययन खुब गमतू। पण काम करवामा एने मज़ा न आवती। काम करती वखते ए बणवाना विचार करतो। काम बाजुए रही जतू। सांज पड़े सव शिष्यो काम व्यवस्थित पतावी पाचा फर्या होय। पण वारुणी मोडोच पड़े। एनु काम पण अधुरू ने अव्यवस्थित रहतू। एने हवे काम करवानों कंटालोज अव्वा माण्यो हतो। एने थतु। क्यारेक बिजा शिष्यो आगर ते आवो बोली जतो। गुरुजी ने काने आ वात पहुची हती। पण तेओ तक मड़े तेमी राह जोता हता। इदिवसे वारुणी ने कुवा पर रेंट चलावानू काम सौप्यो हतु। गुरुजी पोते अन्या शिष्यो साथे खेतरमा काम करता हता। वारुणी ना मनमा सवारे गुरुजी ये शिखवेलू चाल्या करतु हतु। यगनो वडे देवनी आरादना करवी एह आपणों पहलो दर्माचे। पच्छी गुरुजी ये शुँ कहुआतु। आम विचार करता करता वारुणी ना हाथपक चाल्ता अठकी गया। रेंटफर तो बंद थाई गयो। एना गड़ामा पाणी आउतु बंद थाई गयू। थाडामा पाणी रेडातु अठकी गयू। यां थी दोर्यामा अने दोर्यामा थी केतरमा जतो पाणी पण बंद थाई गयू। खेतरना काममा विलंब थयो। बदाने कारणीनी खबर हती। वारोणीने जे काम सौपाई तेमा अबूच थाई। गुरुजीने थयू के आ सारी तक छे। ते ओ खेतरमा थी कुवा तरफ आव्या। एमने जोयू के वारोणी रेंट पर बैठेल छे। पन रेंट चालतो नथी। एनो द्यान क्यांक बीजेज छे। गुरुजी ये पूछियू। वारोणी एकडम चौकी गयो। इने गुरुजीने वंदन करया अने पोतानी स्थिती छावर वामाडयो। एतो हुँ जरा तमे भणावेला रूचा यार्थ करतो हरतो। एटले रेंट जरा अटकी गयो। जूओ आप भरीती चाले। रूकाईजा। आ रेंट, कुवा, थाडू, बराबर जुईले। रेंटना गड़ा किवी दिते गोटपायाचे। जोया गुरुदेव। ए गड़ा उंदा चत्ता थाई, तो शूँ थाई। कुवा माथी पाणी निकडे नहीं गुरुजी। आ रेंट उची महनते कुवा माथी पाणी बहार काड़ेचे। आ रेंट, थाडू, दोर्यो, अने नीकनी व्यवस्ता शुदी काड़ेनार व्यक्ती, गड़ानी के अग्णानी? ग्णानीच के हवाई, गुरुदेव? अग्णान पोथी माथी नती मड़तू, बणवाथी नती आवतू, काम करता करता सुझे छे। काम करता करता जने बुद्धी लड़ावी, अने रेंट बनाव्यो, एपण ग्णानीच छे। ओते बुद्धी पुर्वक काम कर्यूं, कुशर्ता दाख्वी अने बीजाओने पण मदत करी। जे काम थी ग्णान वदे एपण विद्यात छे। एपण एक प्रकार्नो यग्णत छे वत्स। बस, गुरुजी आ यगने इटले शूं, एनो जहूं विचार करतो हतो, हवे मने समझाय। हजू गणू बाकी छे, सांजे संध्यावंदन वखते, एनी वाद करी शूं। एम कही, गुरुजी खेतर तरफ चाल्या गया। वारुणी ना हाथपग साथे एनो मन पन जोड़ाय। एने बमना जोरे काम कर्यू। हाथपग जरा दुखता हता, पन मन मा गणो उत्सा हतो। सांजे गुरुजी ये शरुवात करी। तमने खबर चे के कुवा मा थी रेंट वड़े, पाणी थाड़ा मा, नेपची दोर्या थकी खेतर मा पहुंचे चे। पण तमने खबर चे के कुवा मा पाणी क्यां थी आवे चे। बद्धा शिश्यो एक बिजानी सामे जोता हता। गुरुजी ये कहिू। સૂર્યના કિરણોથી પાની ગરમ થાય એમાંથી વરાળ બની વાદળા બંદાય અને વર્સાદ રૂપે એ પાની પાચું સમુદ્રમાં જાય પણ કિટલુક પાની જમીનમાં ઉત્રી જાય છે શોશાય છે દર્તિના પેટાળમાં ઉંડે સરોવરો છે એમાં એ પાની ભરાય છે એમાં થી ઘણી સરવાની નિકળે છે ભૂમીને ખોતા આવી સરવાની હાથ લા એટલે જ અન્ણ પેદા કરવું વ્રુક્ષો ઉછેરવા અને જિવનમાં સગવાળો ઉભી કરવી દરેગ જણ આ આખી વ્યવસ્થા માં ઓતાનું કામ કરે એ યગના જ કહવાઈ એટલે ગુરુજી સારુ અને બુદ્ધ્પુર્વક કામ કરતા સિખું એ પણ વિદ્ધ્યા સિખવા બરાબર છે એ મજ ને હાવત્સ એકલું ભણું જીવનમાં કામ ન લાગે જીવા માટે જીવનને ઉપ્યોગી વિદ્યાપણ શીખવી પડે એ કામ મન અને બુદ્ધી પુર્વક કરવાથી જ આવડે છે કામ કરતા કરતા ભણું એ સાચી વિદ્યા છે